जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस के प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की शुरुआत करेंगे तरंग शक्ति एक्सरसाइज से। तरंग शक्ति एक्सरसाइज में आज कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिली, जहां पर जो EA-18G Growler aircraft है, जो कि बेसिकली F-18 super hornet का एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर वेरिएंट है, ये तेजस के साथ DACT training में इन्वॉल्व था। अब ये DACT training क्या है, आइए इसके बारे में पहले हम संक्षेप में बात कर लेते हैं। DACT का मतलब होता है डिसिमिलर एयर कॉम्बैट ट्रेनिंग। यहाँ पर जो एयरक्राफ्ट होते हैं ये अपने से अलग जो एयरक्राफ्ट होते हैं उनसे जो ट्रेनिंग है उसमें इन्वॉल्व होते हैं। फॉर एग्जांपल, वियतनाम वॉर में अमेरिका के जो पायलट्स थे वो छोटे और ज़्यादा तेज सोवियत मिग फाइटर्स से काफ़ी परेशान हुए थे और उनके लिए वो बिल्कुल नया एक्सपीरियंस था। तो इससे निपटने के लिए जो डिसिमिलर एयर कॉम्बैट ट्रेनिंग है ये ऑर्गेनाइज की जाती है, जहाँ पर जो अलग अलग प्रकार के फाइटर एयरक्राफ्ट हैं ये आपस में इंगेज होते हैं। अब यहाँ पर सिमुलेटेड डॉग फाइट्स भी हो सकती हैं, जहाँ पर with in visual range combat और बियॉन्ड विजुअल रेंज कॉम्बैट भी पॉसिबल है। यहाँ पर आपको 1v1 या 2v2 जो एयर कॉम्बैट मनूवर्स हैं ये देखने को मिलते हैं। इसके अलावा इसमें एकेडमिक फेज भी होता है, इसमें कॉन्फ्रेंस होती है टैक्टिक्स पे, वेपन इंटेलिजेंस और सेफ्टी और दूसरी चीज़ों को डिस्कस किया जाता है। और यहाँ पर अलग अलग कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज डेवलप किए जाते हैं, जहाँ पर हायर नंबर ऑफ फाइटर्स भी हो सकते हैं, जिसमें 8 वर्सेस 8 और 12+ भी हो सकते हैं। और इसमें हर प्रकार की जो एयर कॉम्बैट है वो यहाँ पर प्रैक्टिस की जाती है। तो तेजस भी DACT training में इन्वॉल्व था और माना जाता है कि तेजस की जो परफॉर्मेंस थी वो काफ़ी बेहतरीन थी। आपको बता दें कि तरंग शक्ति एक्सरसाइज में इस समय काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं। अभी हमने तेजस की बात की और कल की वीडियो में हमने बात करी थी Eurofighter Typhoon versus Sukhoi 30 MKI, जहां पर यूरोफाइटर टाइफून ने सुखोई 30 MKI पे रेडार लॉक लेने के लिए बाकी काफ़ी अग्रेसिव मनूवर दिखाए थे, लेकिन सुखोई 30 MKI ने सक्सेसफुली वो रेडार लॉक को अवॉइड किया और हार्ड राइट टर्न लेकर के जो अपनी सुपीरियर मनूवरेबिलिटी है उसका एक प्रत्यक्ष प्रमाण दिया था। और इस समय ऐसी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को लगातार मिल रही हैं। जैसा कि आपको पता है कि इस समय तीन बड़ी डील हैं जिनको हरी झंडी मिलने की उम्मीद है। और अब हम बात करने वाले हैं MQ-9 drone और इसके अलावा स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन और RafaleM के बारे में। आप सबको पता है कि ये तीनों डील ऐसी हैं जो अपने निगोशिएशन के अंतिम स्टेजेस में थी और अब मीडिया रिपोर्ट्स में, खासकर ANI की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इस फाइनेंशियल ईयर के ख़त्म होने से पहले ही 31 की संख्या में जो MQ-9 drones हैं इनकी डील को फाइनलाइज कर लिया जाएगा। इसके अलावा 3 एडिशनल स्कॉर्पियन क्लास की जो सबमरीन है भारतीय नौसेना के लिए, इनकी डील को भी फाइनलाइज कर लिया जाएगा। इसके अलावा जो 26 की संख्या में हमें RafaleM fighters चाहिए, इनकी डील को भी फाइनलाइज करने की बात की गई है और इसमें तकरीबन 1.25 लाख करोड़ रुपए की लागत आएगी और ये डील इस फाइनेंशियल ईयर के पहले ख़त्म कर ली जाएंगी। आपको बताते चलें कि 31 की संख्या में जो MQ-9 drones हैं इनमें से 15 ड्रोन जो हैं ये क्रमशः भारतीय नौसेना को जाएंगे और बाकी ड्रोन जो हैं ये भारतीय थल सेना और वायुसेना को प्रदान किए जाएंगे। भारतीय थल सेना और वायुसेना को स्काई गार्डियन वेरिएंट मिलेंगे और भारतीय नौसेना को सी गार्डियन वेरिएंट यहाँ पर मिलने वाला है। इसके अलावा जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है ये भी हमें अपग्रेड्स के साथ भारतीय नौसेना को ज्वाइन होती दिखाई पड़ेंगी। इन सबसे हटके सबसे ज़्यादा इंतजार जिसका किया जा रहा है वो है RafaleM का, जहां पर प्राइस फाइनलाइज हो चुका है, प्राइस निगोशिएशन चल रहा था और संभावित है कब खत्म भी हो चुका होगा। और इस फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले हमें 22 सिंगल सीटर और 4 ट्विन सीटर वेरिएंट जो है RafaleM के, ये इनकी डील फाइनलाइज होती दिखाई पड़ेगी। और फ्रांस ने पहले भी कहा है कि वो ऑलरेडी RafaleM के प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं, जिसके बाद जो भारतीय नौसेना होगी वो RafaleM की सेकेंड सबसे बड़ी ऑपरेटर बन जाएगी। और इसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा इस फाइनेंशियल के ख़त्म होने से पहले का। और आपको बताते चले कि सिर्फ इतना ही नहीं, राफेल की जो एग्जिस्टेंस है इंडिया में मजबूत होती जा रही है, क्योंकि अब कुछ सोर्सेज के द्वारा ये भी बताया गया है कि हमें MRFA में एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है, वो भी इस वर्ष के ख़त्म होने से पहले। तो देखते हैं वो सरप्राइज़ क्या है, क्योंकि अभी इसके बारे में बात करना थोड़ी जल्दबाजी होगी, लेकिन आशा करते हैं कि जो सरप्राइज़ होगा ये काफ़ी सकारात्मक होगा और हमारे लिए फ़ायदेमंद भी होगा। हमारी अगली बड़ी अपडेट हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से आ रही है। आज हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को ऑफिशियली उनके जो नए चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो मिल चुके हैं। जी हाँ, डॉक्टर देवनहाली कृष्णमूर्ति सुनील यानी डॉक्टर DKS sir ने आज अपने कार्यभार को संभाल लिया है और अब वो HAL के नए CMD के तौर पर कार्यरत रहेंगे। उनका अपॉइंटमेंट काफ़ी क्रूशियल टाइम में हुआ है, क्योंकि ये ऐसा टाइम है जब already Hindustan Aeronautics Limited Tejas Mark 1A की डिलीवरी को लेकर के जो चैलेंजेस हैं उनको फेस कर रही है, तो वहीं तेजस मार्क 2 का जो ऑनगोइंग डेवलपमेंट है वो भी इस समय प्रगति पर है। तो ये चीज़ें कैसे वो हैंडल करते हैं ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। अगर हम डॉक्टर DKS की बात करें तो ऑलरेडी इन्होंने तेजस मार्क 1A की जो डिलीवरी स्केड्यूल है इसमें जो डिले हो रही है इसको एड्रेस करने का फैसला किया है और वो इस चीज़ को सुनिश्चित करेंगे कि भारतीय वायुसेना के लिए ये जो फाइटर्स हैं ये तय किए गए समय के अंतर्गत ही बनाए जाएं। आपको यहाँ पर यह भी बताते चलें कि इसके अलावा तेजस मार्क 2 का जो प्रोग्राम है ये भी काफ़ी क्रिटिकल फेज़ में है और माना जा रहा है कि इसकी जो असेंबली है ये अगले महीने से शुरू हो जाएगी। और एक की प्रायोरिटी जो होगी डॉक्टर DKS की वो इस प्रोग्राम को एसेलरेट करने की होगी, क्योंकि हम सब जानते हैं 2025 में इसका रोल आउट संभावित है और संभावित है कि 2025 के अंत तक इसकी पहले उड़ान भी हमें देखने को मिल जाए। लेकिन स्पष्ट है कि तेजस मार्क 2 ही नहीं बल्कि हमारे लिए तेजस मार्क 1A भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंजन डिलीवरी डिले के चलते ये प्रोग्राम बुरी तरीके से प्रभावित है और अभी तक भारतीय वायुसेना को जो पहला तेजस मार्क 1A है वो नहीं मिल पाया है। अब अगर हम डॉक्टर DKS की बात करें तो इनके पास एक अच्छा खासा अनुभव है और ये पूरी योग्यता रखते हैं इस प्रकार के चैलेंजेस को टैकल करने की। तो हम आशा करेंगे कि उनके इस कार्यभार को संभालते ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड नए आयामों को प्राप्त करेगी और भारतीय वायुसेना भी एडवांस फाइटर्स की तलाश कर रही है और उनकी ये तलाश भी शीघ्र अतिशीघ्र पूरी होगी, क्योंकि तेजस मार्क 1A के जो एडिशनल 97 जेट्स हैं अब इनको ये कह सकते हैं फाइनलाइज नहीं किया गया है और जब तक इंजन की समस्या रिजॉल्व नहीं हो जाती, ऐसी बातें अभी इंटरनेट मीडिया में सर्कुलेट की जा रही हैं कि जब तक इंजन की डिलीवरी को सुनिश्चित कर नहीं लिया जाता तब तक जो एडिशनल 97 जेट्स हैं इनकी ऑफिशियल डील हमें देखने को नहीं मिलेगी। हमारी अगली बड़ी अपडेट आ रही है जेट इंजन प्रोग्राम को लेकर। आप सबको पता है कि हाल ही में भारत के रक्षा मंत्रालय के द्वारा 240 की संख्या में जो AL-31 engine है इनकी खरीद को मंजूरी मिली है और ये AL-31 engine 26,000 crore रुपए की लागत में खरीदे जाएंगे। और सबसे खास बात ये होगी कि इसमें जो इंडिजिनस कंटेंट है ये 54% से 63% के बीच में ग्रेजुअली बढ़ेगा और आने वाले भविष्य में और भी दूसरे पार्ट्स जो हैं इनको इंडिजनाइज करने का प्रयास किया जाएगा। अब इसमें AL-31 की जो कैपेबिलिटी है उसको काफ़ी इन्हेंस किया जाएगा क्योंकि इसमें डोमेस्टिकली प्रोड्यूस जो पार्ट है और मेटलर्जी है वो हमें देखने को मिलेगी। एक हाइब्रिड टेक्नोलॉजी डेमॉन्स्ट्रेटर जो कि इन्हेंस्ड इंडियन मेड कंपोनेंट को फीचर करता है उसको लेकर कहा जाता है कि कावेरी इंजन प्रोग्राम के लिए वो विकसित किया गया था, वो 2025 तक आएगा और उसमें जो कंपोनेंट्स होंगे वो बेसिकली काफ़ी एडवांस होंगे और इसी प्रकार के जो कंपोनेंट्स हैं वो आगे चल के रशियन काउंटर पार्ट को रिप्लेस करेंगे, जो कि एक मेजर स्टेप होगा सेल्फ रिलायंस को प्राप्त करने का। दरअसल ये इनिशिएटिव काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी बन जाता है क्योंकि AL-31 में बहुत सारे पार्ट्स हैं जिनके लिए अभी भी हमारी जो डिपेंडेंसी है ये रशिया पर बनी हुई है और सही मायने में आत्मनिर्भरता को अगर प्राप्त करना है तो इन चैलेंजेस को टैकल करना पड़ेगा। इसमें प्राइवेट सेक्टर कंपनी की जो एक्सपर्टीज़ है उनका इस्तेमाल भी किया जाएगा और बहुत सारी क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज़ पे उन्होंने मास्टर भी कर रखा है, जैसे कि जो थर्मल बैरियर कोटिंग है या फिर ब्लेड कूलिंग टेक्निक्स है, इन पर जो प्राइवेट सेक्टर कंपनियां हैं उन्होंने इन क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज़ को मास्टर करके रखा है और इनका सीधा फ़ायदा हमें अपने इंडिजिनस प्रोग्राम में देखने को मिलने वाला है। ये जो पार्ट्स हैं ऑलरेडी इनके द्वारा सिविलियन एरोस्पेस जायंट्स को सप्लाई किए जाते हैं, जो कि इसमें काफ़ी बड़ी जो भूमिका है वो निभा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि इन एडवांस पार्ट्स का यहाँ पर फ़ायदा ये होगा कि ये जो इन्फीरियर रशियन कंपोनेंट्स हैं इनको रिप्लेस करेंगे। जैसे कि हमारे यहाँ single crystal nickel based super alloy है, इनको डेवलप किया जा चुका है और ये development defence metallurgical research laboratory के द्वारा किया गया है। और ये जो एडवांस मटेरियल है ये न सिर्फ इंजन की ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाएंगे बल्कि उनके जो लाइफ स्पैन है उसको भी काफ़ी इन्हेंस करेंगे। इसके अलावा और भी जो उनका मैक्सिमम या MTBO है यानी mean time between overhaul जो है इसको भी वो काफ़ी इम्प्रूव करेंगे। तो कुल मिलाकर के ये इनिशिएटिव काफ़ी अच्छा है, देखते हैं इसमें हमें कितनी सफलता मिलती है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।